राम राज्य की स्थापना का मार्ग तब प्रशस्त होगा जब एक स्वर से 135 करोड़ का भारत बोलेगा और एक स्वर से जब बोलेगा, एक स्वर से चलेगा।
2017 में योगी के मुख्यमंत्री बनने के बाद से अब तक कुल एक सौ तिरासी पुलिस एनकाउंटर हुए हैं और दर्जनों घर तोड़े गए हैं। दूसरी तरफ योगी आदित्यनाथ कहते हैं कि उनका शासन राम राज्य की राह पर है।
उत्तर प्रदेश राम राज्य की धरती है और उत्तर प्रदेश राम राज्य के इसी भाव के साथ आगे बढ़ रहा है।
तुलसीदास ने रामचरितमानस के उत्तरकांड में राम राज्य कैसा होगा इसे राम से ही कहवाया है। जौ अनीति कछु भाषौ भाई, तौ मोहि बरजहु भय बिसराई। यानी राम कहते हैं कि अगर मैं कुछ अनीति की बात कहूं तो भय भुलाकर मुझे रोक देना। लेकिन क्या उत्तर प्रदेश में भय भुलाकर पुलिस और सरकार को रोकना संभव है?
कौनो सुनवाई ना है साहेब।
कि ग्यारह बजे जो कि हमको तारीख दे रहे हैं, बारह बजे हमारा मकान गिरा रहे हैं।
दूसरी तरफ योगी के रामराज्य में पुलिस एनकाउंटर पर गंभीर सवाल उठ रहे हैं। जो दर्जनों घर तोड़े गए हैं उन अभियुक्तों को कोर्ट ने दोषी भी नहीं ठहराया है। योगी राज में हुए एक सौ तिरासी पुलिस एनकाउंटर में ज्यादातर मुसलमान मारे गए हैं और ज्यादातर घर भी उन्हीं के टूटे हैं। योगी आदित्यनाथ उत्तर प्रदेश को कैसे चलाना चाहते हैं?
Bulldozer चलाना और मुठभेड़ में मारना और कस्टडी में टार्चर करना, हिरासत में उत्पीड़न करना, वो किसी भी जात धर्म और किसी भी संप्रदाय के लिए गलत है। लेकिन उत्तर प्रदेश में श्रीमान योगी जी की सरकार उसके लिए जो चिन्हित कर रही है वो मुसलमान को, आदिवासी को, दलित को और पिछड़े को। आप एक सौ तिरासी जो मुठभेड़ में मौत हुई है वो किसी भी शासन और व्यवस्था के लिए, किसी भी सभ्य समाज के लिए, किसी शिक्षित समाज के लिए शर्म में डूब मरने की बात है।
जो भी डिमोलिशन अभी सामने नज़र आए हैं उनमें कोई भी ऐसा डिमोलिशन नहीं है जो कि गैरकानूनी रहा हो। बाकायदा हमारे यहाँ एक एजेंसी है, जैसे अपने यहाँ प्रयाग में प्रयाग डेवलपमेंट अथॉरिटी है, प्रयागराज डेवलपमेंट अथॉरिटी है, जहाँ भी डिमोलिशन हुए हैं वहाँ पर उनको प्रायर नोटिस है, क्योंकि आप जानते हैं एक्ट में रिक्वायरमेंट है कि बिना नोटिस के भाई कोई डिमोलिशन नहीं हो सकता, अपॉर्चुनिटी प्रॉपर दी जानी है, उनको प्रॉपर अपॉर्चुनिटी थी। अब ये सारे लोग अपने उस रसूख का फ़ायदा उठाते हुए जिसको वो पिछले काफ़ी समय से एंजॉय कर रहे थे, किसी न किसी तरह से चीज़ों को मैनेज कर रहे थे, और इस सरकार ने वो चीज़ें बंद कर दी हैं।
योगी सरकार के तौर तरीके और कामकाज को लेकर लोगों की राय बंटी हुई है। प्रवीण निषाद प्रयागराज संगम में नाव चलाते हैं, इसी से वह रोजी रोटी कमाते हैं। प्रवीण योगी के कामकाज से खुश हैं,
योगी के आने से बहुत कुछ अब बताओ गरीब आदमी को राशन मिल रहा है इससे बड़ी क्या चीज़ है। हर महीना राशन मुफ़्त मिलता है। अब इससे बढ़िया क्या होगा? गुंडा राज ख़त्म हो गया और क्या चाहिए? सब कुछ सही है कोई दिक्कत नहीं है।
लेकिन सुल्ताना नकवी सरकार से काफी नाराज हैं। उन्हें लगता है कि पुलिस ने अतीक अहमद को जानबूझकर मरवा दिया क्योंकि उनसे एक खास समुदाय को मदद मिलती थी।
इतनी फोर्स थी अब जब मेडिकल लेके जाते हैं तो कैसे मीडिया चली जाती है उनके पास? ये नहीं समझ में आता है हमको।
बहुत सही है अशरफ भाई चले गए बहुत हमको अफसोस हुआ।
राज्य सरकार ने वन ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी के आगामी पाँच वर्ष के अपने कार्यक्रम।
एक तरफ योगी आदित्यनाथ प्रदेश में इन्वेस्टमेंट समिट कराते हैं और उत्तर प्रदेश को एक ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनाने की बात करते हैं और दूसरी तरफ अदालत से बाहर सजा देने के गंभीर आरोप लग रहे हैं। क्या योगी सरकार की नीतियों में विरोधाभास है?
कि निवेशक एक चूहे के समान होता है, उसे जरा सा भी भय लगे तो वापस बिल में भाग जाता है, क्योंकि वह जोखिम नहीं उठाता। इसे हम लोग, जो हमारे फादर ऑफ इकोनॉमिस्ट हम लोग कह सकते हैं, केन्स कहते थे कि उसके अंदर एनिमल स्पिरिट्स होती हैं। लाभ दिखाई देगा तभी कोई काम करेगा, वरना नहीं करेगा। और लाभ जो होता है वो केवल स्टेबिलिटी के साथ आता है, स्थायित्व के साथ आता है। सामान्य तौर पर अगर ये परसेप्शन बन जाएगा जनता का, समाज का या निवेशकों का, परसेप्शन अगर ये बन जाएगा कि यहाँ पर जो न्याय व्यवस्था है उस पर लोगों का विश्वास कम है और पुलिस प्रशासन या पुलिस की व्यवस्था पर ज़्यादा है, तो ये परसेप्शन अच्छा नहीं माना जाता। क्योंकि हो सकता है पुलिस कभी सही काम करे, लेकिन कभी ये भी हो सकता है कि पुलिस ऐसे लोगों को सज़ा दे दे जो वास्तव में बिल्कुल एक तरीके से चरित्रवान हों या जो समाज सेवक हों, सिर्फ इसलिए कि उन्होंने किसी समय में पुलिस के या किसी नेता के खिलाफ कोई बात कही हो।
दंगाइयों को सख्त सजा हो।
सिवनी में Bulldozer चलाए, श्योपुर में Bulldozer चलाए।
योगी की Bulldozer नीति की लोकप्रियता बीजेपी शासित दूसरे राज्यों में भी बढ़ रही है। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री ने भी कुछ घरों पर अपराध रोकने के नाम पर Bulldozer चलवाया। चुनावी कैंपेन में बीजेपी उम्मीदवार योगी की रैली की मांग खूब करते हैं। योगी की नीतियां उत्तर प्रदेश को कहां ले जाएंगी?
जजिया लगाने के बाद औरंगज़ेब जुम्मे की नमाज पे जा रहा है।
और बाकायदा लिखा हुआ he was heckled, he was abused and people raised slogans against him. क्या किया उसने? उसने गोली चलवा दी क्या? उसने Encounter करवा दिया क्या? नथिंग। इसको ये कहना कि योगी जी उत्तर प्रदेश को कहाँ ले जा रहे हैं, मुझे नहीं लग रहा कहीं ले जा रहे हैं। वो अपने लिए काम कर रहे हैं। उन्हें लग रहा है कि अगर इससे पॉपुलैरिटी बनती है, हिंदू वोट्स पोलराइज होते हैं, तो मेरी स्थिति अपने यहाँ मजबूत होगी अपनी पार्टी में, and I would be the likely successor of Modi.
उत्तर प्रदेश के बीजेपी नेताओं को लगता है कि योगी के मुख्यमंत्री बनने से पहले यहाँ गुंडा राज था और अब इसे काबू में किया जा रहा है।
जो उत्तर प्रदेश की इमेज थी लॉ एंड ऑर्डर को लेके, वो बदली है। पहले तो अगर आप वेस्टर्न यूपी का देखिए तो उसको अपहरण संस्कृति बोलते थे वहाँ पर, है ना, कल्चर ऑफ ऑफ किडनैपिंग। कोई भी किडनैप हो जा रहा है, काम नहीं हो पा रहा है, हर एक को बराबर, वो करीब करीब समाप्त हो गया है। वेस्टर्न यूपी में और पूरे उत्तर प्रदेश में कहीं ना कहीं आप देख रहे हैं कि जो ऑर्गेनाइज्ड क्राइम है वो समाप्त हो रही है। देखिए, पर्सनल इंडिविजुअल क्राइम का क्या कहेंगे कि कोई पड़ोसी किसी का रेप कर रहा है या परिवार में किसी को मारपीट हो रही है, वायलेंस हो रहा है, तो इंडिविजुअल वायलेंस तो नहीं, लेकिन हाँ ये जो ऑर्गेनाइज्ड क्राइम है उस पर काफ़ी संतुलन उत्तर प्रदेश में आया है।
गंगा, यमुना और सरस्वती के इस संगम में सरस्वती अदृश्य हैं। संगम समाहित होना होता है, लेकिन गंदी होती यमुना गंगा में मिलकर भी अलग दिखती है। सरस्वती के विलुप्त होने की तरह उत्तर प्रदेश की साझी संस्कृति का संगम भी खतरे में है। मजहब की सियासत में साझी संस्कृति के संगम की दिशाएं अलग हो रही हैं। भविष्य का उत्तर प्रदेश कैसा होगा, इस बात पर भी निर्भर करेगा कि अलगाव थमता है या बढ़ता है।